नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिटेलली डिस्कस करेंगे what is radio collaring in animals. ये टॉपिक मैं इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि रिसेंटली आंध्र प्रदेश के कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में से एक न्यूज़ आया था। उधर के 10 फिशिंग कैट्स में रेडियो कॉलरिंग करने वाला है। तो ये हमारे देश में पहली बार हो रहा है कि फिशिंग कैट्स का रेडियो कॉलरिंग प्रोजेक्ट जो है, ठीक है। ऐसे एक सिमिलर प्रोजेक्ट इससे पहले बांग्लादेश में भी हुआ था। वैसे Andhra Pradesh state forest department ने 45 लाख रुपीस ऑलरेडी अलोकेट किया है इस प्रोजेक्ट के लिए। टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट जो है 75 लाख है। Already ministry of environment forest and climate change से परमिशन वगैरह मिल चुका है। देखिए, जब भी इस तरह का कोई प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट करते हैं, वो भी वाइल्ड एनिमल्स में, तो ministry of environment forest and climate change का प्रियर परमिशन लेना पड़ता है। अब ये रेडियो कॉलर प्रोजेक्ट कौन इंप्लीमेंट करेगा? Wild life institute of India. अब दोस्तों फिशिंग कैट के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। इनके साइंटिफिक नाम है प्रियोनाइलरस विवर्नस। वैसे दोस्तों यूपीएससी में साइंटिफिक नेम वगैरह पूछते नहीं है, फिर भी यूपीएससी का कोई भरोसा नहीं है। अगर आप प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स देखोगे तो आपको कम से कम 10 साल के पहले के क्वेश्चन पेपर में एक दो क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलेगा जिसमें साइंटिफिक नेम से रिगार्डिंग भी क्वेश्चन आया है। पर पिछले 10 साल में कम से कम ये साइंटिफिक नेम वगैरह पूछा नहीं है, पर आगे पूछ भी सकता है, ठीक है। जितने न्यूज़ में रहते हैं उसका साइंटिफिक नेम भी एक बार ध्यान दीजिएगा। तो they are nocturnal animals. Nocturnal मतलब ये रात में एक्टिव होता है, इनके जो हंटिंग वगैरह रात में ही होता है, ठीक है। इंडिया में इनके मेजर हैबिटेट कहाँ कहाँ पे है, this is very important, ध्यान दीजिएगा। देखिए, mangrove forest of the Sundarbans, foothills of Himalayas along the Ganga and Brahmaputra river valley. तो हिमालयस के फुट हिल्स में जहां गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा की रिवर वैलीज आता है उधर दिखता है, and in Western Ghats also, ठीक है। एक एडेप्ट स्विमर है and enters water frequently to prey on fish as it name suggest. देखिए नाम ही फिशिंग कैट है तो उसका सबसे इंपॉर्टेंट प्रे क्या होगा? फिश ही होगा। तो apart from fish it also preys on frogs, crustaceans, snakes, birds, scavengers on carcasses of larger animals. देखिए फिश के अलावा ये क्या क्या खाते हैं? फ्रॉक्स खाते हैं, क्रस्टेशियंस खाते हैं, स्नेक्स खाते हैं, बर्ड्स भी खाते हैं, and scavengers on carcasses. Carcasses मतलब जो डेड बॉडीज होते हैं एनिमल्स का, वो भी ये खाते हैं। अब दोस्तों ये क्रस्टेशियंस का मतलब क्या होता है ये भी मैं आपको बता देता हूं। जितने ऑर्गेनिजम्स में शेल्स रहता है, मेरा कहने का मतलब है कवच रहता है। फॉर एग्जाम्पल क्रैब्स हो गया, लॉबस्टर्स हो गया, कुछ श्रिम्स हो गया, ये सारे क्रस्टेशियंस कैटेगरी में आता है। अब देखिए, it is capable of breeding all year round. वैसे इनका ब्रीडिंग ऑल ईयर राउंड होता है, पर इंडिया में इनके जो peak breeding season March, April and May है। इनके कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, international union for conservation of nature के रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, साइट्स के अपेंडिक्स 2 में आता है, एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में आता है। अब इनके लाइफ के लिए थ्रेट्स क्या क्या है देखिए दोस्तों, डिस्ट्रक्शन ऑफ वेटलैंड्स। आपको पता है इनके मेजर प्रिफर्ड हैबिटेट जो है वेटलैंड्स रहते हैं क्योंकि उधर फिश की अवेलेबिलिटी है। तो ये डिस्ट्रक्शन ऑफ वेटलैंड्स जो होता है आजकल, इसकी वजह से इनके लाइफ के लिए एक मेजर थ्रेट है। दूसरा यह है depletion of its main prey fish. देखिए दोस्तों, अनसस्टेनेबल फिशिंग प्रैक्टिसेस की वजह से फिश की जो पॉपुलेशन है ये भी कम हो जाता है। तो ये भी इनके लाइफ के लिए एक थ्रेट है, क्योंकि जब फिश ही नहीं रहेगा ये खाएगा क्या। तो ये दो मेजर थ्रेट्स है इनके लाइफ के ऊपर। अब दोस्तों how collars help big cat conservation. देखिए फिशिंग कैट में जो रेडियो कॉलरिंग प्रोजेक्ट है ये तो इंडिया में पहली बार हो रहा है, पर इससे पहले कई सारे एनिमल्स में ये रेडियो कॉलरिंग प्रोजेक्ट ट्राई कर चुका है। फॉर एग्जांपल एलिफेंट्स में ट्राई कर चुका है। तो इसे एक पर्टिकुलर एनिमल का कंजर्वेशन आप कैसे इंश्योर कर सकते हो ये हम चेक करेंगे। सबसे पहले ये रेडियो कॉलरिंग होता कैसा है। एक फीमेल लाइन का फोटो आप देख सकते हो, इस लाइन को एक रेडियो कॉलर पहनाया हुआ है, इसमें जीपीएस सिग्नल्स रिसीव होगा। अब इसमें से फॉरेस्ट ऑफिशियल्स को ये मालूम चलेगा कि एनिमल का मूवमेंट कहाँ कहाँ पे है। अब देखिए इसके फायदा क्या क्या है, रेडियो कॉलरिंग का क्या क्या एडवांटेजेस है ये हम चेक करेंगे। सबसे पहले identify important areas and habitats that are used by animals including wild life corridors. ये एक तो एनिमल कहाँ कहाँ घूमते हैं, कौन कौन से एरियाज में जाते हैं, इनके मेजर हैबिटेट कौन कौन से हैं एंड कौन कौन से वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर्स ये यूज करती है, ये तो मालूम चलेगा। अब वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर मतलब क्या होता है, देखिए दोस्तों मान लीजिए एक बहुत बड़ा फॉरेस्ट है, ये फॉरेस्ट के बीच में से हमने एक हाईवे बना दिया मान लो, ठीक है। तो एनिमल का जो मूवमेंट है इधर से इधर ये तो बंद हो जाएगा क्योंकि इधर से गाड़ियां जाती रहेगी, है कि नहीं। तो ये हाईवे क्रॉस करने के लिए एनिमल्स के लिए एक वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर बना के देते हैं। ये हो सकता है एक ब्रिज जैसा ऊपर से होगा या फिर का बना के कॉरिडोर बना के देगा, ताकि एनिमल्स जो ये फॉरेस्ट में रहते हैं ये इधर से इधर और उधर से इधर आ जा पाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया। And understand how human led changes affect animal movement and behaviour. इसका मतलब ये दोस्तों आपको पता है काफ़ी सारे ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट होता है जिसकी वजह से ह्यूमंस का डेथ होता है। तो ये ह्यूमन लेड चेंजेस मतलब ह्यूमन के ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट की वजह से एनिमल्स में क्या क्या चेंजेस होता है। मतलब देखिए जैसे एक हाईवे बना दिया या कोई ब्रिज बना दिया फॉरेस्ट के अंदर, तो इससे एनिमल्स में क्या क्या इफेक्ट होता है, एनिमल्स उस तरफ आना बंद कर रहा है कि नहीं, तो ये सारी चीज़ें पता कर सकते हैं ये रेडियो कॉलर के मूवमेंट एनालाइज करने से, है कि नहीं। फिर keep track track of cubs being born, इनके जो बच्चा पैदा होता है तब ये कैसे बिहेव करते हैं, कहाँ कहाँ जाते हैं, अपने हैबिटेट चेंज करता है कि नहीं, ये सारे मालूम चल जाएगा। फिर determine how much time animal spend outside protected areas. देखिए हमारे देश में कई सारे प्रोटेक्टेड एरियाज है जिसमें कई सारे एनिमल स्पीशीज है। अब ये रेडियो कॉलरिंग करने से ये तो पता चल जाएगा ना ये जो वाइल्ड एनिमल्स प्रोटेक्टेड एरिया से बाहर कितने देर के लिए रहते हैं, जिससे ये ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट वगैरह होता है। और क्या है, understand issues related to disease transmission also. अगर कोई डिसीज इन्फेक्ट हो गया तो इसके ट्रांसमिशन किस तरह होता है। And be immediately alerted when a animal has died. अगर कोई एनिमल का डेथ हो गया ये भी मालूम चल जाएगा ना ये सिग्नल रिसीव होने से। मतलब एक ही जगह से अगर दो तीन घंटे के लिए कंटिन्यूसली एक ही पॉइंट ऑफ लोकेशन से कंटिन्यूसली सिग्नल आता रहेगा तो इसका मतलब यह है या तो वह एनिमल सो रहा है, अगर छः सात आठ घंटे हो गया तो ये मालूम चल जाएगा ना इसका डेथ हो गया। तो ये सारी चीज़ें मालूम चल जाएगा रेडियो कॉलरिंग से। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, आप कॉमन सेंस से सोच सकते हो, आप अपना भी पॉइंट्स लिख सकते हो। अगर एक एनिमल में एक जीपीएस फिट करेगा तो भी सी बात है वो कहाँ कहाँ जा रहा है, क्या क्या एक्टिविटीज कर रही है, ये सब तो आपको मालूम चलेगा ना। तो इससे बहुत सारे एडवांटेजेस है।
अब दोस्तों फाइनली एडवांटेजेस के साथ साथ कुछ हजार्ड्स भी है रेडियो कॉलरिंग का। ये 100% सेफ आप नहीं बोल सकते। देखिए 90% सेफ बोल सकते हो पर 100% सेफ नहीं है। आप खुद सोचिए दोस्तों, अगर एक वाइल्ड एनिमल का रेडियो कॉलरिंग करना है तो सबसे पहले उस एनिमल को ट्रैंक्विलाइज करना पड़ेगा। अब ट्रैंक्विलाइज करने के लिए आप इसी तरह का डार्ट गन्स यूज करते हैं, इसको आप डार्ट बोलते हैं। इस डार्ट के अंदर आप ट्रैंक्विलाइजर भरते हो, इसके बाद इस गन से एनिमल के शरीर के ऊपर शूट करते हैं। 5 या 10 मिनट में वो ट्रैंक्विलाइज हो जाता है, बेसिकली सो जाता है, तब आप रेडियो कॉलरिंग कर सकते हैं। वैसे एक काम प्रोफेशनल्स करते हैं, उन्हें पता रहता है कि एक एक एनिमल के लिए कितने ट्रैंक्विलाइजर का डोज चाहिए होता है। पर देखिए आपको ये भी पता है एक एक स्पीशीज में कई सारे एनिमल्स होते हैं जिनके वेट, स्ट्रक्चर वगैरह अलग रहता है, तो कभी-कभी ट्रैंक्विलाइजर का जो डोज है वो ज़्यादा हो जाता है, कभी-कभी होता है। पर ऐसा भी केसेस हुआ है हिस्ट्री में कि ये ट्रैंक्विलाइजर डोज फायर करने के बाद एनिमल का डेथ हुआ हो। तो ये रेडियो कॉलरी में ये रिस्क तो इन्वॉल्व है, तो इसमें भी एकदम केयरफुल रहना पड़ेगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको थोड़ा बहुत सीखने को मिला होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बता दीजिएगा आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपको समझ में आया या नहीं। सो, लेक्चर की PDF एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.